नवरात्री, मादुर्गा के नौरूपों के पूजन का पर्व, मादुर्गा यानि की शक्ति का आवाहन, इस नवरात्री के ये नव दिन हर भारत्वासी का विशेश दिन होता है, और हो भी क्यों ना, जिस तेवार में मा की उपासना हो, जहां मादुर्गा की आराधना हो, और जहां जगत जननी, जगदंबा का आशिर्वाध हो, वे तेवार उत्सव में परिवर्तित कूचाता है, सुखी बसे संसार सब, दुखिया रहे नकोई, यह अभिलाशा है प्रभू, मेरी पूरण होई, विद्या बुद्धी, धन धान्य से, वंचित रहे न कोई यह अभिलाशा है प्रभू मेरी पूरण होई सर्वे भवन्त सुखिनह सर्वे संत निरामया सर्वे भद्रानी पश्चन्त मा कस्य दुख भागववेत नानक नाम चड़ दीकला तेरे पाणे सर्वत दाबलाद शारदी नवरातरी अश्विन माह के प्रतिपदा तिथी से शुरू होकर नौमी तिथी तक होती है और नौमी तिथी के बाद दश्मी तिथी को विजे दश्मी का तेहवार मनाया जाता है भारत देश की अलग-अलग हिस्सों में नवरातरी अलग-अलग तरीके से मनाया जाती है उत्तर भारत में घट यानि कलश स्थापना पूर्वी अंचल में दुर्गा पूचा तो दक्षण में गोलू स्थापना के रूप में नवरातरी का पर्व मनाया जाता है कुछ लोग जौरान देवी के भजन गाते हैं तो कुछ नौ दिन का उपवास रखते हैं इस अफसर पर गुजरात और मुंबई में गर्बा नरत्य का आयोजन किया जाता है हमारे देश के पूर्वी छोर पर विशेश रूप से बंगाल में मा दुर्गा की आराधना करते हुए लोग आनंद प्रमोत करते हैं जिसको दुर्गा पूजा कहा जाता है मात्री प्रधान संस्कृती है हमारी हमने तो अपने राष्ट के नाम के साथ भी मा भारत माता की जय बोली है पृत्वी को मा कहते हैं हम पशु नहीं गव को मा कहते हैं हम नदिया नहीं गंगा इत्यादी को मा कहते हैं हम तुलसी एक पौधा नहीं है हम तुलसी माता कहते हैं उसे एक पुस्तक नहीं है, गीता माता कहते हैं, एक मंत्र मात्र नहीं, गाइत्री माता कहते हैं हमारे शरीर को जो बचाने में सक्षम बनाए हुए है, उसको भी आत्मा कहते हैं, उसमें माशब्द आता है जो हमोंको मार्गदर्शन देते हैं जिनके बल पर ये दुनिया ठिकी है परमात्मा भी मानव शरीर धारन करके जिनको नत्मस्तक होते हैं उनको भी महात्मा कहते हैं और उस परमशक्ति को तो परमात्मा कहते हैं हमने संबंद भी पहला यही तो बनाया है तुमें वह माताश चपिता तुमें बाकी सब बाद में पहले मा का रिष्टा बनाया है बंगाल के कोलकता शहर में अश्टमी की शाम सैपलो भक्त मा के आशिरवात की अभिलाशक लिए उतराते हैं क्योंकि महा अश्टमी के दिन होती है दुर्गा उत्सव की सबसे महतापों पूचा जिसे देखने के लिए लग जाती है भक्तों की भील यह है संधी पूजा संधी पूजा अश्टमी के आखरी और नौमी के पहले 24 मिनट में की जाती है धार में ग्रन्थों के अनुसार ये वो महुरत है जिस समय मा दुर्गा ने अपने चामुंडा रूप में चंद और मुन का साहार किया था ये युद पूरे 9 दिन तक चला था और 10 वे दिन मा दुर्गा ने महेशासुर का वदकर विजह प्राव्द की थी संधी पूजा के आखरी 20 मिनट में 108 दिये जलाए जाते हैं इन दियों को जलाने के पीछे कई मान्यताएं हैं जसमें से एक हैं भगवान राम ने संधी पूजा करके 108 दिये जलाए और मा दुर्गा की पूजा का अनुष्ठान किया और 10 वे दिन मा दुर्गा ने प्रकट होकर भगवान राम को युद में विजह प्राव्दी का आशिर्वाद दिया भगवान श्री राम ने दस्वे दिन रामन का वदकर रामन पे विजह प्राव्द की इसके बाद से नवरात्री मनाने की परंपरा आनम हुई और दस्वे दिन रामन का पुतला दहन किया जाता है महाभारत की समी श्रेकरश्ण ने अर्जुन को विजय प्राप्ति के लिए मादुर्गा की पूजा करने के लिए कहा था और अर्जुन ने भी मादुर्गा की पूजा की थी अवकत होता है कि सत्युकाल से चली आ रही देवी पूजा की प्रथा आज भी नवरात्री के रूप में निरंतर प्रवाहमान है जहां संस्कृती और उत्सव मिलते हैं वहां परंपरा भी होती है और उसी परंपरा में है मा दुर्गा का नवरात्री कहते हैं मा शब्द एक भावनात्मक जोड़ है माता और उसके भक्तों के बीच जिसे शब्दों की माला में पिरोपाना असंभो है इसमें भक्ती का भाव, करुणा और लगाव का संगम है ब्यूरू रिपोर्ट डीडी नियूस